तो आज हम आपके साथ तुरई की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। इस रेसिपी में हमने ऐसी चीज़ों का यूज़ किया है जो इसके स्वाद को चार गुना कर देगी। इस तुरई की सब्ज़ी को हमने एकदम अलग अंदाज में बनाया है और जो भी तुरई की सब्ज़ी को खाना पसंद नहीं करता है, वो भी आपसे तुरई की सब्ज़ी मांग कर खाएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलिए तुरई की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर ली है एक के जी तरोई। तो हमने यहाँ पर एकदम फ्रेश तरोई ली है। अब हम तरोई के आगे और पीछे के हिस्से को कट कर देंगे और इसके छिलके को हम हटा देंगे। गर्मियों में हमें ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जो जल्दी से पच जाएँ। तो तरोई एक ऐसी ही सब्ज़ी है जो जल्दी ही डाइजेस्ट हो जाती है। तो इस तरीके से हम सारी तरोई को छील लेंगे और अब हम तरोई को कट कर लेंगे। तो तरोई को हम इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में कट कर रहे हैं, लेकिन अगर हम इनको इस तरीके से कट करते हैं तो तरोई क्या बनने के बाद हमें समझ में नहीं आती है कि ये किस शेप में कटी है। तो इसलिए आज इस रेसिपी में हम तरोई को इस तरीके से गोल गोल पीसेस में कट कर लेंगे। तरोई को गोल पीसेस में कट करने का ये फ़ायदा है, तरोई की सब्ज़ी पकने के बाद भी हमें समझ में आ जाती है कि हमने तरोई को गोल पीसेस में कट किया है, यानी तरोई के जो पीस होते हैं वो सब्ज़ी में गलते नहीं हैं। तो इस तरीके से हमने तरोई को गोल पीसेस में कट कर लिया है। अब हमने यहाँ पर लिए तीन मीडियम साइज़ के प्याज और इन प्याज को हमें छील कर बिल्कुल बारीक कट कर लेना है। तो ध्यान रखिएगा, प्याज को हमें बिल्कुल बारीक ही कट करना है। साथ ही हमने यहाँ पर लिए तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, इनका हमने ऊपरी हिस्सा कट कर दिया है। टमाटरों को हम मिक्सी जार की सहायता से पीस लेंगे। इस तरीके से मिक्सी जार की सहायता से हमने टमाटरों को भी पीस लिया है। अब हम एक कटोरी लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे पाँच छोटे चम्मच मसूर की दाल। यहाँ पर हमने बिना छिलके वाली मसूर की दाल ली है और इसको हम आधा घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे। तो ये देखिए, मैंने इसको आधा घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था, जिससे ये साइज़ में डबल हो गई है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ तो आप देख सकते हैं कि आधा घंटे के बाद दाल का साइज़ डबल हो गया है। अब हम एक कढ़ाई में दो से तीन टेबल स्पून सरसों का तेल लेंगे और इसको गर्म कर लेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तो तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ, जिनको मैंने बारीक कट कर लिया है। और आठ से नौ हम डालेंगे करी पत्ता। करी पत्ता हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। और सभी चीज़ों को हम थोड़ा सा भून लेंगे। कुछ ही मिनटों में हम देखेंगे कि लहसुन हमारा सुनहरा हो गया है, तब हम इसमें ऐड करेंगे अपना कटा हुआ प्याज। तो ध्यान रखिएगा, इस सब्जी को बनाने के लिए प्याज को हमें बिल्कुल बारीक चॉप करके डालना है और प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें। तो प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटी चम्मच ऐड करेंगे गरम मसाला।
और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, जिससे मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएं। पानी डालकर हम मसालों को अच्छे से चला लेंगे और इनको धीमी आंच पर हम भून लेंगे। तो कुछ ही मिनटों में हम देखेंगे कि मसालों ने भी अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है, यानी मसाले हमारे बढ़िया से पक गए हैं। तब हम इसमें ऐड करेंगे अपने पिसे हुए टमाटर। टमाटर डालकर हम इनको भी अच्छे से पका लेंगे। तो इनको भी हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छे से ऑयल ना छोड़ दे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो ये देखिए, टमाटरों ने भी ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है। आप इस तरीके से एक बार तुरई की सब्जी बनाकर ज़रूर देखें, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो टमाटरों ने बढ़िया से ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इस स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे दाल। तो ये वही मसूर की दाल है जिसको हमने आधा घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था और इसको ढककर हम तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। गैस की फ्लेम को धीमा कर लेंगे। बीच में हम इसको एक से दो बार चला भी देंगे ताकि ये तली में जले ना। तो लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हरी मिर्च डालकर हम इनको एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट और जिंजर गार्लिक पेस्ट को हम इसमें आधा मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे तरोई और तरोई डालकर हम सब्जी को एक बार बढ़िया से चला लेंगे ताकि मसालों की तरोई पर अच्छे से कोटिंग हो जाए। आप इस सब्जी को बिना दाल के भी बना सकते हैं, तब भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा ग्लास से थोड़ा कम पानी और पानी डालकर हम सब्जी को एक बार फिर से चला लेंगे। वैसे तो पकने के बाद तरोई खुद ही पानी छोड़ देती है, लेकिन हमने इसमें दाल का यूज़ किया है, इसलिए हम इसमें पानी थोड़ा सा ऐड करेंगे। तो सब्जी में एक अच्छा सा उबाल आने लगा है। तो अब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर लेंगे। इसको ढककर हम दस से पंद्रह मिनट तक पकने देंगे। बीच बीच में हम इसको चलाते भी रहेंगे ताकि ये तली में जले ना। ये लीजिए, फाइनली हमारी तुरई की सब्जी तो पककर तैयार है। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये रेसिपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।